sandeshkhali को लेकर बीजेपी प्रेस कॉन्फ्रेंस करी, क्या कुछ कह रही है?
लगातार मौन साधे हुए हैं। इसका क्या कारण है, ये जानना बेहद जरूरी है कि बारंबार, और ये जैसे ही हाईकोर्ट की तरफ से इस मामले में संज्ञान लेकर बताया जाता है कि किसी भी प्रकार का गिरफ्तारी पर रोक नहीं है, उसके बाद तृणमूल कांग्रेस पार्टी के जितने भी जिम्मेदार पदाधिकारी हैं उनमें से एक जो नई नई पत्रकार से संसद भवन के लिए नामित हुई हैं, उनका बयान आता है कि एक सप्ताह के भीतर शाहजहां शेख गिरफ्तार कर लिया जाएगा। इसका सीधा सा संकेत है कि तृणमूल कांग्रेस पार्टी को और ममता बनर्जी को भली भांति ज्ञात है कि शाहजहां शेख कहां छिपा हुआ है, उसका पता है। उसके बावजूद प्रवर्तन निदेशालय के अधिकारियों पर हमले के बाद से आज तक शाहजहां शेख उनके हत्थे नहीं चढ़ता। इसका मतलब है कि बलात्कार करने वालों को ममता बनर्जी ने साफ तौर पर संरक्षण दे रखा है। इस मामले पर सामान्य तौर पर जो कार्रवाई की जा सकती है वह कार्रवाई भी नहीं की गई है। विपक्ष मौन साधे पड़ा है और ऐसी स्थिति है कि तुष्टीकरण की राजनीति में न्याय के तराजू पर बलात्कारी के पक्ष में जो है तुष्टीकरण का वजन ज्यादा पड़ रहा है, इसलिए न्याय का के तराजू का जो पलड़ा है वो बलात्कारी के पक्ष में झुक गया है। यह इंडी अलायंस के तमाम घटक दलों की चुप्पी ने सिद्ध किया है। हम एक बार फिर से मांग करते हैं कि तत्काल शाहजहां शेख को गिरफ्तार किया जाए, बलात्कार पीड़िता महिलाओं को न्याय दिया जाए। वहां जो लोग इस मामले में सिविल सोसाइटी के लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं उन पर जिस तरह की निर्ममता दिखाई जा रही है वो बंद की जाए और न्याय सुनिश्चित किया जाए। और इस विषय पर इंडी अलायंस के लोग अपनी चुप्पी तोड़ने की कृपा करें। जो लाल बिंदी गिरोह, बड़ी बिंदी गिरोह हर मामलों में सक्रिय हो जाता है, वो बड़ी बिंदी गिरोह भी जरा अपना मुंह खोलने की कृपा करे और पीड़िता महिलाओं का साथ दे, यह उनसे अपेक्षा की जाती है। आप लोगों के मन में कोई प्रश्न हो तो स्वागत है।
बिल्कुल, तो बीजेपी को आपने सुना किस तरह से sandeshkhali के मामले पर लगातार TMC पर प्रहार करती हुई प्रेम शुक्ला यहां पर सवाल करते हुए TMC से नजर आए।
इसका सी-, सीधा मतलब है कि सात दिन का मुहूर्त ढूंढ रहे हैं वो। ममता बनर्जी की सरकार जो है वो मुहूर्त ढूंढ रही है कि शाहजहां शेख को इस मुहूर्त में गिरफ्तार किया जाएगा, कि रमजान के महीने का इंतजार चल रहा है, कि शबे बारात का इंतजार कर रहे थे। किस बात का इंतजार कर रहे हैं वो? एक बलात्कारी को पकड़ने के लिए किसी भी जो है किसी मुहूर्त मार्तंड से मुहूर्त मांगने की आवश्यकता नहीं है और ना ही किसी नजूमी से पूछने की जरूरत है।
तत्काल शाहजहां शेख को गिरफ्तार किया जाए, sandeshkhali में न्याय सुनिश्चित हो। BJP की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस कर sandeshkhali को लेकर ये तमाम बातें कही गई हैं। और ये भी सवाल एक बार फिर उठाया गया है कि आखिर इतना वक्त क्यों लग रहा है शाहजहां शेख की गिरफ्तारी में, sandeshkhali में आखिर न्याय सुनिश्चित कब होगी? sandeshkhali पर बीजेपी का TMC पर ये हमला।
कार्य किए हैं और उसका परिणाम हुआ है 25 करोड़ लोग जो हैं वो गरीबी रेखा से बाहर बीते कुछ दिनों में आए हैं और कंजम्पशन जिस तरह से बढ़ा है वह तो सबके सामने है।
Zee News.